नमस्कार दोस्तों, welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कर्मचारी चयन आयोग में निकाली गई भर्ती के बारे में। दोस्तों आप सभी जानते ही होंगे कि यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली गई है तीन हज़ार दो सौ इकसठ यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। अगर दोस्तों हम योग्यता की बात करें तो यहाँ पर अगर आपके पास दोस्तों दसवीं है, बारहवीं है या कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री है तो सभी के लिए इसमें वैकेंसी को जारी किया गया है। तो बहुत ही सुनहरा मौका है आप सभी को आवेदन करने का। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा फोटो आपको कैसे अपलोड करना है और अपने स्टेट वाइज आपको वैकेंसी को कैसे चेक करना है, सब कुछ जानकारी यहाँ पर आपको देने वाला हूँ। इससे पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन। जैसा कि मैं दोस्तों लास्ट डेट बता दूं तो यहाँ पर जो लास्ट डेट रखा गया है दोस्तों यहाँ पर 25 अक्टूबर 2021 तक आपको जो फॉर्म है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको कर लेना है। वहीं फीस की बात करें तो यहाँ पर फीस की जो डेट है दोस्तों यहाँ पर अट्ठाईस अक्टूबर आपको देखने को मिल जाता है। अट्ठाईस अक्टूबर तक आपको जो फीस है यहाँ पर पेमेंट कर देना है, ठीक है। इसके अलावा एग्जामिनेशन डेट की भी बात दोस्तों यहाँ पर बताई गई, यानी कि जो अगर ये एग्जाम अगर आप देते हैं तो यहाँ पर जो आपका जो यहाँ पर जो जो एग्ज़ाम है आपका कब तक ले लिया जाएगा, तो जनवरी से फरवरी माह दो हज़ार बाईस तक जो आपका एग्ज़ाम है वो दोस्तों यहाँ पर कंडक्ट करा दिया जाएगा, ठीक है। ये जो पीडीएफ यहाँ पर जारी किया गया दोस्तों यहाँ पर एक सौ तेरह पेज का है। दोस्तों एक एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा तो वीडियो दोस्तों यहाँ पर बहुत लंबा हो जाएगा। जानकारी है उसको मैंने यहाँ पर अलग से लिख लिया है, तो चलिए इसी के रिगार्डिंग दोस्तों मैं आपको सारी जानकारी यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले दोस्तों मैं एजुकेशन की बात करूँ तो यहाँ पर एजुकेशन अगर आपके पास मैंने शुरुआत में ही बता दिया था दसवीं बारहवीं और ग्रेजुएशन है तो अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर पोस्टों को अलग अलग यहाँ पर पोस्ट वाइज यहाँ पर कैटेगरीज वाइज यहाँ पर बांटा हुआ है, वो मैं आगे बताऊंगा कैटेगरीज वाइज कैसे आपको देखना है यहाँ पर नोटिफिकेशन में, ठीक है। तो थोड़ा सा इंतजार कर लेना है। फोटो भी कैसे यहाँ पर अपलोड करना है वो भी दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं टोटल पोस्ट यहाँ पर तीन हज़ार दो सौ इकसठ यहाँ पर वैकेंसी जारी की गई है। जूनियर सीड एनालिस्ट में तीन है। उसी प्रकार से गर्ल्स कैडर इंस्ट्रक्टर में थर्टी फोर है, सिर्फ यहाँ पर गर्ल्स जो है वही अप्लाई कर सकती हैं, ठीक है। इसके अलावा चार्जमैन मैकेनिकल के तीन है और मल्टीटास्किंग स्टाफ के थ्री नाइन्टी एट यहाँ पर वैकेंसी को जारी किया गया है। इसके अलावा दोस्तों बात करें सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट बायोलॉजी की, यहाँ पर तीन वैकेंसी को जारी किया गया है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट की तो मैंने आपको बता दिया ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस है। एज लिमिट दोस्तों अठारह से तीस साल का कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस सीबीटी है। एप्लीकेशन मोड आप सभी को पता ही होगा, ऑनलाइन मोड आपको अप्लाई करना है। कहाँ पे करना है, S S C dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर करना होगा। वहीं दोस्तों फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आपको सौ रुपये देने हैं। वहीं एस सी एस टी को यहाँ पर जो है किसी प्रकार का कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना रहता। अब चलिए दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है उसके माध्यम से आप जो है पिछला जो mts का जो अभी एग्जाम जो अगले महीने जो कंडक्ट कराया जा रहा है उसमें ज़्यादातर लोगों के जो जो पेपर है वो जो पेपर वन में उनका नाम ही नहीं आया, क्यों नहीं आया दोस्तों, ज़्यादातर जो है उनके जो फोटो का इशू यहाँ पर आया हुआ है। तो आप दोस्तों इस बार जो फॉर्म ये भरेंगे इसमें फ़ोटो की गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। कैसे फ़ोटो अपलोड करना है ये दोस्तों यहाँ पर मैं अभी आपको आपको दिखाने वाला हूँ नोटिफिकेशन के माध्यम से। तो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन दोस्तों दिया गया है उसमें नोटिफिकेशन पेज नंबर आपको सेवेंटी टू पे जाना है।
यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फ़ोटो आपको कैसे अपलोड करना है, सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है और किस किस टाइप की फ़ोटो आपको अपलोड नहीं करना है, नहीं तो दोस्तों आपका एडमिट कार्ड भी नहीं आएगा, आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पहला जो ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है ओके अलाउड, तो यहाँ पर आपको देखने को देखेगा बिल्कुल क्लियर यहाँ पर फोटो दिख रहा है, ना ब्लर है ना कुछ है। और यहाँ पर शोल्डर भी जो है आपका यहाँ पर जो है बहुत क्लियर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ऐसा आपको जो फोटो है वो अपलोड करना है, ठीक है। और बैकग्राउंड यहाँ पर देख सकते हैं व्हाइट कलर का है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। टू मच एक्स्ट्रा कलर वाले यहाँ पर अपलोड नहीं करना है। टू क्लोज भी आपको जो है यहाँ पर जो जूम करके फोटो है वो भी अपलोड नहीं करना है, ठीक है। ब्लर फोटोग्राफ तो बिल्कुल भी अपलोड नहीं करना है, ठीक है। तो जित जो भी यहाँ पर जो है सही प्रोसेस दोस्तों यही है, ओके ओके अलाउड वाला जो है बिल्कुल नीट एंड क्लीन जो आपको दिख रहा है वही आपको साफ सुथरा जो फोटो आपको दिखे तो वही दोस्तों यहाँ पर फोटो यहाँ पर अपलोड करना है। यहाँ पर आड़े टेढ़े होकर फोटो मत खिंचवाएगा, वो फोटो आपको बिल्कुल भी अपलोड नहीं करना है, नहीं तो दोस्तों आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कैसे इसको वैकेंसी यहाँ पर आपको देखना रहता है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो है पेज नंबर आपको 85 पे जाना होगा। वैकेंसी डिटेल की सारी यहाँ पर जो लिस्ट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों हम आ गए हैं पेज नंबर 85 पे। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेंट्रल रीजन में कौन कौन सी कैटेगरीज वाइज इसमें वैकेंसियों को बांटा हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जूनियर सीट एनालाइज, यहाँ पर गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर, चार्जमैन, चार्जमैन, ठीक है। इसी इसी प्रकार से यहाँ पर अकाउंटेंट, हेड क्लर्क, तो ये सारी वैकेंसी को आप देख सकते हैं। यहाँ पर एज भी लिखा हुआ है, ये भी देख सकते हैं, पे स्केल भी देख सकते हैं और यहाँ पर सारा कुछ यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि वैकेंसी की डिटेल भी आप देख सकते हैं, किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी यहाँ पर जारी की गई है। आप जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं तो यहाँ पर आपको देख लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो 10th वाले के इसमें अप्लाई करेंगे आप सभी जानते ही होंगे। यहाँ पर जो 10th का आप देख सकते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ वाले, मल्टीटास्किंग स्टाफ में यहाँ पर 10th वाले आवेदन करेंगे जिसकी उम्र 18 से 25 साल के अंतर्गत होनी चाहिए। वहीं एस सी में आते हैं तो आपको 5 साल में एज में एज में रिलैक्सेशन मिल जाता है और वहीं ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आपको 3 साल में एज का रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया जाता है। ये सभी चीज़ें आपको पता ही होगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत अच्छे तरीके से आप जिस भी रीजन से, आप जिस भी उस स्टेट से आप भरना चाहते हैं वो यहाँ पर आपको देख लेना है, ठीक है। तो एग्जाम जैसे ही आप फॉर्म को दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर जो एग्जामिनेशन सेंटर का भी ऑप्शन आएगा, तो आप जिस भी आपके शहर के नज़दीक जो भी एग्जामिनेशन सेंटर पड़ता है, 3 यहाँ पर देना रहता है, वो यहाँ पर आप दे सकते हैं, ठीक है। अन्य कोई जानकारी के लिए दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।